जय हिंद cadets, welcome to Bhaav Vibhoor channel and welcome to target alpha batch. आज हम चैप्टर टू करेंगे जिसका नाम है nationalintegration. तो इसके चैप्टर में जितना कुछ सब कुछ इंपॉर्टेंट आता है वो मैंने आज कवर करवा देना है आपको, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो इसके अंदर पे आता है वो आता है रेसेस इन इंडिया। रेस क्या होती है भाई? देखो, जैसे हमारी कंट्री फॉर्म हुई है तो उसमें बहुत सारे देशों के अलग अलग जगह से लोग आए हैं, कई वेरियस टाइप्स ऑफ पीपल, ठीक है। तो अलग अलग टाइप की रेस होगा, जैसे आपने आर्यन से सुना होगा, द्रविड़ सुना होगा, ये दो आपके सुने हुए होंगे, बाकी इनमें चार पांच आपकी पूछते हैं, ये क्वेश्चन आता है सी सर्ट में बहुत बार आता है, तो आप ये याद रखिए। Negrito race, proto Australian race, primitive Australian भी बोलते हैं इनको, Dravid, Aryan, Muslim and British. तो ये स्टार्टिंग के दो आपको याद रखनी पड़ेंगे, बाकी आपको रिमेंबर हो जाएंगे अपने आप से, ठीक है। तो ये क्लियर हुई रेसेस, ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाएगा, फाइव मार्कर में आता है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें टॉपिक आता है religions and customs of India. अब मेन जो है इंडिया के अंदर पे छह रिलीजन है, कौन कौन से? हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्ध, जैन और बाकी और ले लेंगे, ठीक है। तो ये मेन छह रिलीजन्स होते हैं। जो सी सर्ट के बच्चे हैं जो पेपर लिख रहे हैं वो उसका बात ध्यान रखोगे कि इसकी परसेंटेज भी आप कोशिश करें थोड़ा रिमेंबर कर लो। हिंदू वाले की एटलीस्ट एक दो हिंदू मुस्लिम वगैरह की, इनकी चार की तो स्टार्टिंग वालों की आप परसेंटेज याद करने का ट्राई करो, क्योंकि जैसे आप क्वेश्चन लिखते हो ना, तो जैसे सपोज करो टेन मार्कर क्वेश्चन पूछ दिया कि रिलीजन्स बताओ, उनकी फेमस किताब बता दो, फेस्टिवल्स बता दो एंड उनकी परसेंटेज लिख देते हो, तो आपको फुल नंबर मिल जाता है, काटने का कहीं पे स्कोप नहीं बचता। मेरी बात क्लियर हो रही है? तो आपसे पूछेगा रिलीजन्स इन इंडिया, मेन आप छः लिख दोगे, उनकी परसेंटेज। फिर पूछता है इनकी मेन बुक कौन कौन सी होती है, जैसे हिंदूज की मेन बुक कौन सी होती है? भगवत गीता, ठीक है। मुस्लिम्स की कुरान, क्रिश्चियन की बाइबल एंड सिख्स की गुरु ग्रंथ साहिब, बुद्धिस्ट की बुद्ध संहिता और जैन्स की जैन संहिता। क्लियर? तो ये इनकी बुक्स हो गई। फिर पूछ लेता है इनके फेस्टिवल्स बता दो, तो हिंदूज के मेन फेस्टिवल होली दिवाली, मुस्लिम्स का ईद मुहर्रम, क्रिश्चियंस बैसाखी, भांगड़ा गिद्दा, ये वाला जो डांस वांस होते हैं, ठीक है, बैसाखी होता है इनकी, और एक, एक होती है लोहड़ी, ठीक है। सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो सिख की हुई, सिख की होती है बैसाखी लोहड़ी। क्रिश्चियंस की कौन सी होती है भाई? क्रिश्चियंस का होता है आपका ईस्टर और क्रिसमस, ठीक है। और बुद्धिस्ट का ये आपका बुद्ध से रिलेटेड कोई फेस्टिवल हो इनका, जैसे क्या वो बौद्ध जयंती इसमें है ना, जैन जयंती, ऐसे ऐसे जो मनाते हैं। तो ये हल्के हल्के आप रिमेंबर रखिएगा, ठीक है, ये पूछते हैं आपसे। नेक्स्ट देखिए, इंपॉर्टेंस ऑफ नेशनल यूनिटी, ये क्वेश्चन आगे दोबारा से आएगा, इसका भी मोटा मोटा सा देख लो एक बारी से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेसेसिटी और इंपॉर्टेंस आपसे बार बार पूछते हैं। इसके आगे मैंने और ज़्यादा पॉइंट्स दिए है, हल्का सा एक बार ध्यान में रखने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ केवल। नेशनल यूनिटी जो होती है, यूनिटी माने कि हमारी एकता, यूनिटी समझ में आता है सिंपल सा, जैसे हमारा मोटो एनसीसी का क्या है भाई, यूनिटी एंड डिसिप्लिन। ध्यान से बैठो, ठीक है। तो इसमें नेशनल यूनिटी की ज़रूरत क्यों है, इंपॉर्टेंस क्यों है, तो आप खुद से सोचिए। देखो, सोशल पीस और हार्मनी बनाए रखने के लिए यूनिटी ज़रूरत होती है, है ना। पीस और देश में सिक्योरिटी बनाए रखने के लिए यूनिटी इंपॉर्टेंट है। म्यूचुअल ट्रस्ट और विल लोगों के बीच में बनाए रखने के लिए यूनिटी इंपॉर्टेंट है। हमारा जो आर्ट हुआ, लिटरेचर हुआ, साइंस हुआ, कल्चर डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, इन सब चीज़ों के लिए यूनिटी इंपॉर्टेंट है। एक मोटा मोटा सा आपको हल्का सा आइडिया मिल गया होगा कि यूनिटी क्यों इंपॉर्टेंट होती है। ये क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछते हैं पूछते हैं फंडामेंटल्स ऑफ नेशनल यूनिटी, या तो ऐसे करके पूछेंगे या पूछेंगे एसेंशियल्स ऑफ नेशनल यूनिटी, दोनों सेम बात है। फंडामेंटल ऑफ नेशनल यूनिटी या एसेंशियल ऑफ नेशनल यूनिटी, इसके अंदर भी आपको रट लेने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है सवाल, तो फेवरेट है पेपर वालों को, पता नहीं क्यों। ये language, casting, educational, communalism, regionalism, ठीक है। तो इनका मतलब समझते हैं, जैसे कि उसके फंडामेंटल मतलब बुनियाद जैसे होते हैं ना, यूनिटी बनाने के लिए क्या क्या जरूरी है, क्यों जरूरी, ऐसे वाला चीज़, ठीक है। असेंशियल क्या चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है भारत जैसी कंट्री को यूनाइट रखने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले लैंग्वेज, लैंग्वेज के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, सारी लैंग्वेज एक्सेप्टेबल होती हैं, ठीक है। कास्ट के बेसिस पे <coughs> डिस्क्रिमिनेशन नहीं, ठीक है, अगर सब लोग एक दूसरे कास्ट की रिस्पेक्ट करेंगे तब यूनिटी बढ़ेगी। Education, half of the Indian population is illiterate अभी तक भी, तो एजुकेशन जितने प्रमोट करेंगे उतनी ज़्यादा लोगों के बीच में हारमोनी, यूनिटी इंक्रीज होएगा। कम्युनलिज्म, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं लोग तो सोचते हैं कि हमारे हमारी अच्छी होती है, ये मानसिकता से बाहर निकल के ओवरऑल के बारे में सोचेंगे तो बढ़ेगी। रीजनलिज्म जैसे करते हैं कि ये साउथ का नॉर्थ का, ऐसे नहीं, वी ऑल आर इंडियन, ठीक है। तो ये रीजनलिज्म खत्म होगा तो ऐसे यूनिटी बढ़ेगी। तो ये आपको रट लेना है, language, caste, education, community, regionalism, ठीक है, ओके। ये फंडामेंटल्स ऑफ नेशनल यूनिटी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। आगे देखते हैं, आगे है relevance of NCC in unifying India. मतलब ऐसे पूछ लेते हैं कि एनसीसी की इंपॉर्टेंस बता दीजिए यूनिटी बनाने के लिए, ये एक बार पूछ लेते हैं यूथ की बता दीजिए, तो यूथ की पूछे या एनसीसी की पूछे बात सेम है, आंसर यही लिखना होगा आपको, ठीक है। ध्यान से देखो, NCC creates awareness among youth about about diverse heritage. अच्छा, ये वाला पॉइंट जो है ना आप सबके अंदर पर डाल सकते हो कि सबसे पहले क्या करना है कि यूनिफाई इंडिया के लिए क्या रेलेवेंस है, क्या इंपॉर्टेंट है, कि लोगों के बीच में क्या क्रिएट करना, अवेयर अवेयरनेस क्रिएट करना। किस चीज़ को लेकर अवेयरनेस क्रिएट करना कि डाइवर्स हेरिटेज की हमारी कितनी ज़्यादा हेरिटेज है, ठीक है। उसमें नेशनल इंटीग्रेशन में कितनी मतलब लिंग्विस्टिक हुआ, कल्चरल हुआ, रीजनल हुआ, ज्योग्राफिक, इतने सारे बैरियर, इतनी सारी विविधता होने के बाद भी जो यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाले जो फीलिंग है उसको, उसके लिए अवेयरनेस फैलाना, ठीक है। इतना बड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, बस to spread awareness among people इतना काफ़ी है। मैंने आपको खाली समझाने के लिए थोड़ा सा एलोबरेट किया हुआ है, ठीक है। अगला देखो, एथिकल और सोशल वैल्यूज़ को प्रमोट करना, ताकि सब लोग आपस में हारमोनी से, ब्रदरहुड से, है ना, एक साथ मिलजुल के रहें, ठीक है। कल्चरल और ट्रेडिशनल वैल्यूज़ प्रमोट करना, जैसे अगर हम एक दूसरे कल्चर के बारे में जानेंगे, एक दूसरे के ट्रेडिशन के बारे में जानेंगे, जितना ज़्यादा उतना एक दूसरे को ज़्यादा रेस्पेक्ट करेंगे, ठीक है ना। इसको प्रमोट करना। डिसिप्लिन और पैट्रियोटिज्म, मतलब कि अनुशासन और देशभक्ति की भावना को बढ़ाना। अगर हमारे अंदर अनुशासन होगा, देशभक्ति की भावना होगी, तो हम आपस में मिलजुल के ही रहेंगे, यूनाइट रहेंगे, दैट वी आर वन, ठीक है। ये क्लियर हुआ? एनसीसी की इंपॉर्टेंस पूछ ले या यूथ की पूछ ले, ये आंसर आपने लिखना है। क्लियर हो चुका? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है नेशनल इंटीग्रेशन। अब तक हम यूनिटी की बात कर रहे थे, ठीक है, यूनिटी यूनिटी यूनिटी। अब मेन टॉपिक आया है आपका नेशनल इंटीग्रेशन क्या होता है। देखो नेशनल इंटीग्रेशन कुछ नहीं होता, नेशनल इंटीग्रेशन बस एक फीलिंग है। किस चीज़ की फीलिंग है? Feeling of togetherness and unity. Clear हुआ? खाली आपको नेशनल इंटीग्रेशन जहां भी देखो दिमाग में एक ही लाइन आनी चाहिए कि नेशनल इंटीग्रेशन क्या है, एक फीलिंग है किसकी, टुगेदरनेस और यूनिटी की। किसके बीच में? Among the people of a country. एक देश के लोगों के बीच अंदर पे एक फीलिंग है कि हम लोग एक एक है, यूनाइट है, वी आर टुगेदर, एक साथ है हम लोग। उस फीलिंग को हम बोलते हैं नेशनल इंटीग्रेशन। क्लियर हुआ? बस इतनी डेफिनेशन आपको याद रखनी है। बाकी जो मैंने लिखा है वो सब केवल आपको थोड़ा थोड़ा समझाने के लिए, ताकि थोड़ा प्रोस्पेक्टिव थोड़ा सा ब्रॉड हो, ताकि आप सी सर्ट का पेपर लिख रहे हैं तो कुछ बच्चे होते हैं ना कि टाइम बचते तो और उसको एलोबरेट करने की ट्राई करते हैं, है ना, ज़्यादा नंबर में पूछते हैं तब एलोबरेट करने का ट्राई करते हैं, तो उसके लिए थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूँ खाली, हालांकि याद केवल ये स्टार्टिंग का पॉइंट रखना है। नेशनल इंटीग्रेशन क्या है? फीलिंग, ठीक है। <clears throat> देखो इट ऑल्सो मीन्स, मतलब आप ये वाली डेफिनेशन भी लिख सकते हो, it also mean an atmosphere in which all citizen irrespective of their caste, religion, region live together peacefully. इसका मतलब ये भी होता है, नेशनल इंटीग्रेशन का मतलब ये भी कह सकते हो आप कि जो सारे नागरिक हैं एक देश के, वो अलग-अलग कास्ट, रिलीजन, रीजन के होने के बावजूद एक साथ मिलजुल कर रहे हैं पीसफुली। बात तो बराबर ही है, बस कहने का थोड़ा सा सेंस अलग हो गया, ठीक है। एक और देखो, एक और डेफिनेशन लिखी है मैंने, it refers to integration in all respect. मतलब ये इंटीग्रेशन होना चाहिए हर रिस्पेक्ट में, क्या सोशल भी, पॉलिटिकल भी, इकोनॉमिक भी और इमोशनल भी, है ना। तभी तो सा, सारे लोग आपस में मिलजुल के रहेंगे, उनको फीलिंग आएगी हम इकोनॉमिकली इंटीग्रेटेड है, है ना, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, इमोशनली एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ऐसे करके। तो फीलिंग जो है ये इंटीग्रेशन की होती है। क्लियर? बस कहने का भाव अलग अलग है, बात तो सेम ही है, ठीक है। एक देखो लास्ट और डेफिनेशन कि <clears throat> in an integrated country people share common goals. जो इंटीग्रेटेड कंट्री होते हैं ना, उनका कॉमन गोल होता है, उनका ऐसा नहीं होता कि कोई एक सक्सेसफुल हो रहा है तो हमारा क्या होगा, उनका मेन एक एम होता है कि हाँ ठीक है कोई सक्सेसफुल हो रहा है, इसका मतलब हमारी कंट्री आगे बढ़ रही है, हमारी कंट्री का ग्रोथ कर रही है, हमारी कंट्री का जीडीपी इंक्रीज हो रहा है। तो ये वाली जो फीलिंग होती है ये नेशनल इंटीग्रेशन प्रमोट करती है, ठीक है। दे ऑल वर्क टुगेदर, वो साथ में काम करते हैं, कोऑपरेटिव होते हैं एक दूसरे के, है ना। किस चीज़ के लिए? प्रॉस्पेरिटी ऑफ द नेशन, ताकि हमारा देश जो है आगे बढ़े, क्योंकि एक इंसान कामयाब होएगा, दो होंगे, तो उससे हमारा ओवरऑल क्या होता है, हमारा देश आगे बढ़ रहा होता है। क्लियर हुई बात? नेशनल इंटीग्रेशन समझ में आ गया क्या होता है national integration? Feeling of togetherness, unity among the people of a country, ठीक है।
अगला देखिए, जो मैंने आपसे कहा था ऊपर एक छोटा सा आइडिया दिया था मैंने आपको, इंपॉर्टेंस एसेंशियल ऑफ यूनिटी। अब वही यूनिटी का आ जाएगा importance and importance of nationalintegration। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है, सी शर्ट में पाँच पॉइंट इसमें से कोई पूछते हैं, कोई फाइव पॉइंट्स आपको इसमें से लिखने होंगे, बट आपकी नॉलेज के लिए पूरा अगर टेन मार्कर में आ गया तो भैया दस पॉइंट लिखने पड़ जाएंगे, तो उसके लिए इसको याद करके चले जाइएगा, है ना। ध्यान से एक बार देख लो, याद अपने आप हो जाएगा, ठीक है। एक बार समझ लोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखो, सबसे पहले nationalintegration क्या था, ठीक है, डेफिनेशन क्लियर हो गया आपको। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, सबसे पहले है मेंटेन करने के लिए sovereignty and territorial integrity of nation. Sovereignty क्या होता है? सॉवरेनिटी मतलब होता है कि हमारा जो कंट्री है वो किसी और पर डिपेंडेंट नहीं है, वह खुद पर ही डिपेंड है, उसको सॉवरेनिटी बोलते हैं। तो हमारे देश की सॉवरेनिटी मेंटेन करने के लिए, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी मेंटेन करने के लिए nationalintegration ज़रूरी होता है, ठीक है। एक कंट्री की पीस और हार्मनी मेंटेन करने के लिए, है ना, वहाँ पे शांति बनी रहे, आपस में लोग लड़ाई ना करें, दंगे ना करें, पीस बनी रहेगी, शांति बनी रहेगी, उसके लिए nationalintegration ज़रूरी होता है, ठीक है। किसके लिए होता है? और फिर growth and development of the nation. अगर सारे लोग आपस में मिलजुल के प्यार से रहेंगे तो हमारा क्या होगा ओवरऑल, अभी बताया था जो नेशन है उसकी ग्रोथ होएगी, उसका डेवलपमेंट होएगा। कैसे होगा भाई growth and development? Growth and development की बात जहाँ भी आएगी तो सबसे पहले हमको भाई पढ़ाई लिखाई करनी पड़ेगी। तो इससे क्या होगा, इरेडिकेशन, इरेडिकेशन होता है खत्म होना, ठीक है, आप एबोलिशन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Eradication of poverty and illiteracy, जो गरीबी होएगी और जो अनपढ़ता होएगी वो खत्म होएगी, क्योंकि लोग आपस में मिलजुल के रहेंगे, एक दूसरे का सहयोग करेंगे जब, ठीक है। अगला है, इससे क्या होगा, internal security, law and order maintain रहेगा, है ना, सब लोग पढ़े लिखे होंगे, गरीबी नहीं होगी, तो जो चोरी चकारी है सब कुछ है ना, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा, लोग उल्टे सीधे काम काम करेंगे। क्लियर हुआ? रिलेटेड एक दूसरे से ना, जैसे पेपर में लिखे रहेंगे तो एक से रिलेट होगे आपको दूसरे से याद आते रहेंगे, बात समझ रहे हो। इससे क्या होगा, कल्चरल और रिलीजियस डेवलपमेंट होगा, सबकी ग्रोथ होगी तो क्या होगा, कल्चरल और रिलीजियस डेवलपमेंट होएगा। और कौन से टाइप का डेवलपमेंट होएगा, इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी होने वाला है, ठीक है। इससे क्या होगा, जैसे इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहा है तो क्या होगा कि हम फॉरेन एक्सचेंज को भी अट्रैक्ट कर पाएंगे, है ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हमारा बढ़ जाएगा, ठीक है। हम हमारा जो है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इंक्रीज हो जाएगा दूसरे देशों के साथ, है ना। ये तीनों देख रहे हो आप, इकोनॉमी से रिलेटेड पॉइंट्स आ गए तीनों के तीनों। इकोनॉमिक ग्रोथ होएगी, फॉरेन इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट होएगा, टेक्नोलॉजी एक्सचेंज अच्छे से हो जाएगी। इन सब तीन, इन तीन चीज़ों से क्या होगा, हमारे देश का बोलबाला हो जाएगा चारों चारों तरफ, ठीक है। तो वही डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ेगी नेशन की, है ना। वेलफेयर और वेलबींग बढ़ेगा पीपल का, लोगों का फायदा ही होगा, भला होगा इसमें, सीधी सी बात है, ठीक है। हमारे जो फॉरेन रिलेशन है दूसरी कंट्रीज के साथ में, दूसरे नेशंस के साथ में, वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। क्लियर हुआ? इसमें से कोई पाँच दस पॉइंट आपको याद रखने हैं, आप बिल्कुल पीसफुली ध्यान से एक बार दोबारा से सुनो।
बहुत पीसफुली बैठ के ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला। नेशनल इंटीग्रेशन की इंपॉर्टेंस क्या क्या है। सबसे पहले हमारी सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी बनी रहेगी, ठीक है। उससे क्या होगा, इंटीग्रिटी बनी है हमारी, पीस और हारमोनी इंक्रीज होगी, ठीक है। किसी देश में पीस और हारमोनी है तो वहाँ पे ग्रोथ होगा, डेवलपमेंट होगा। अब जैसे ग्रोथ और डेवलपमेंट की बात कही तो हमारा होएगा कि अच्छा ग्रोथ और डेवलपमेंट करने के लिए क्या चाहिए कि पहले गरीबी और सबको पढ़ाना लिखाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी और इलिटरेसी, ठीक है। उससे क्या होएगा, जब लोग पढ़े लिखे जाएंगे, समझदार हो जाएंगे तो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा, ठीक है। उसके के बाद क्या होगा कि कल्चर और रिलीजियस डेवलपमेंट होएगा। डेवलपमेंट दूसरे टाइप का एक और डेवलपमेंट होएगा आपका, इंडस्ट्रियल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने वाला है। अब इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है तो हम फॉरेन जो चीज़ें हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होएगा, इससे क्या होगा, हमारी कंट्री का डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ेगा, लोगों का वेलबींग वेलफेयर बढ़ेगा, ठीक है। हमारा जो फॉरेन रिलेशन है दूसरे कंट्रीज के साथ में वो स्ट्रांग होंगे। मेरे ख्याल से बिल्कुल क्लियर हो चुका, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं फेमस लीडर्स ऑफ इंडिया। अच्छा देखो, ये ना पेपर में पूछा ही पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से आपसे पता है क्या पूछेंगे, कोई सा भी एक क्वेश्चन दे देंगे कि write down five points about Mahatma Gandhi या भगत सिंह या लाल बहादुर शास्त्री, चंद्रशेखर आजाद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, स्वामी विवेकानंद, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आजाद या सरदार वल्लभ भाई पटेल। अच्छा ये मत सोचना कि मैंने सारे के सारे नाम जो है रैंडम लिखे हैं, ये डीजी NCC की प्रेसी के अंदर से मैं आपको सारे मैटर पढ़ा रहा हूँ, तो ये सारे नाम उसी के अंदर मेंशन है और इनके पूरे बारे में पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन दे रखा है। अगर आप किताब खोल के देखेंगे कभी लाइफ में तो उसके अंदर वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी <laughs> बट ठीक है, सब कुछ दे रखा है। जैसे सपोज करो आपसे पूछ लिया कि चंद्रशेखर आजाद के बारे में पाँच पॉइंट लिखिए, पाँच नंबर में पूछ लेते हैं, फाइव मार्कर फाइव पॉइंट लिखने पड़ेंगे, है ना। ऐसे सपोज करो स्वामी विवेकानंद के बारे में पूछ लिया आपसे पाँच पॉइंट लिखने के लिए, या सुभाष चंद्र बोस, ये मैं रैंडम बोल रहा हूँ आपसे, इनमें से किसी भी के भी बारे में आ सकता है। तो अगर मैं इसी वीडियो में सब कुछ बताऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो जाएगी, तो मैं ऐसा करूंगा कि शॉर्ट शॉर्ट करके, जैसे खाली महात्मा गांधी के बारे में बता दिया पाँच पॉइंट ऐसे करके ना, उसकी छोटी सी क्लिप बना दी, फिर भगत सिंह के बारे में बता दिया छोटी सी क्लिप बना दी, ऐसे पाँच पाँच पॉइंट करके छोटी छोटी सी क्लिप मैंने बना देनी है, आप उनको चैनल पर ही देख लेना, ठीक है। अदरवाइज तो आपको किताब से जाके पढ़ना पड़ेगा, बहुत बड़ा बड़ा मैटर है इनके ऊपर। लेकिन ये लीडर्स का लिस्ट आप देख लीजिए, नाम देख लीजिए, इनके बारे में जहाँ से थोड़ा थोड़ा नॉलेज है या जमा कर सकते हैं उसको पढ़ लेना, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इंडियाज नेबर्स। तो इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज के बारे में पूछते हैं, फिर बच्चे कहते हैं सवाल कहाँ से आ गया, हमको तो समझ ही नहीं आया। अच्छा ये नॉर्थ ईस्ट रीजन है, इनकी भी सारी कंट्री स्टेट और कैपिटल पढ़ के जाना, पूछते हैं पेपर में भाई, ठीक है। तो ये इंडिया नेबरिंग कंट्रीज का एसोसिएशन है जिसको बोलते हैं SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation. तो इंडिया के कुछ कंट्री नेबर्स हैं आसपास वाले, उनकी कैपिटल देख लेते हैं हम क्या क्या है। जैसे बांग्लादेश है, उसकी कैपिटल क्या है भाई, ढाका। कहाँ है बांग्लादेश, ये रहा।
दिख रहा है ये बांग्लादेश, ठीक है। उसके बाद है अफगानिस्तान, इसकी बाउंड्री भी हमसे टकराती है थोड़ी सी, हालांकि इसने कब्जा कर रखा है पाकिस्तान वाले ने, पर ठीक है टकराती है, हम तो मानते हैं भाई हमारी एरिया है। तो क्या अफगानिस्तान की कैपिटल होगी? काबुल। फिर है आपकी म्यांमार, म्यांमार की बाउंड्री देखो इस साइड से लगती है, यहाँ से दिख रहा है, यहाँ से म्यांमार की बाउंड्री लगती है। इसकी है नेपिडो, मतलब जो भी आप प्रोनाउंस करें उसको, ये म्यांमार की कैपिटल। फिर उसके बाद ये पाकिस्तान, ये तो सबको पता है अपना, इसकी कैपिटल है इस्लामाबाद। फिर आपका नेपाल, ये ऊपर की साइड में, इसकी कैपिटल है काठमांडू। फिर है भूटान, छोटू सा ये देखो यहाँ पे, भूटान की कैपिटल है थिम्फू। एंड फिर ऊपर है सबसे बड़ा ये है कौन? चाइना, चाइना कैपिटल है बीजिंग। तो ये इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज के नाम देखो क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन बोलेगा कि write down any five neighbouring countries of India, ऐसे आपसे बोल देगा। तो कोई पांच कंट्री के नाम आपको याद होने चाहिए एकदम, ये नक्शा दिमाग में बैठा लो, कौन कौन सा है, पाकिस्तान बोल दिया, अफगानिस्तान बोल दिया, नेपाल, भूटान, चाइना, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका भी बोल सकते हो आप। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? श्री जयवर्धनपुरम, ठीक है, या मालदीव्स हो गया, इसकी कैपिटल है माले। तो ये मतलब वाटर से कनेक्टेड है, बट लैंड बॉर्डर के अगर आपको लिखना है तो लैंड बॉर्डर के सारे हो गए। इनकी कैपिटल मतलब कंट्रीज पूछ लेता है सीधा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, पांच नेबरिंग कंट्रीज का नाम बता दो, पांच नंबर का क्वेश्चन बस। एक या कई बार पूछ लेता है फिल इन द ब्लैंक्स में करके कि the capital of Bangladesh is dash, तो आप बोल दो कि ढाका, ऐसे करके पूछता है। क्लियर? ठीक है, अगला टॉपिक देखते हैं, नेशनल इंटरेस्ट। ये एक छोटा सा टॉपिक दे रखा है लास्ट में खत्म करते करते चैप्टर को, कि हमारे नेशन के इंटरेस्ट किस चीज़ में है। तो हमारे नेशन के इंटरेस्ट होते हैं सॉवरेनिटी बनाए रखने में, इंटीग्रिटी बनाए रखने में, यूनिटी बनाए रखने में और सिक्योरिटी बनाए रखने में। ये तो आपने ऊपर पूरा चैप्टर पढ़ लिया, अब तक तो ये क्लियर हो चुका होगा कि इन सारी चीज़ों का नेशनल नेशनल इंटरेस्ट होता है। जैसे सॉवरेनिटी हमारी कंट्री खुद पे डिपेंडेंट है, हमारा इंटरेस्ट की बात है। इंटीग्रिटी हम साथ में मिलजुल के रह के तो आगे बढ़ेंगे। यूनिटी हमारे में एकता की भावना होगी तो अब हम अच्छे से डेवलपमेंट करेंगे। सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है एक कंट्री को बिल्कुल स्टेबल बनाए रखने के लिए, ठीक है। तो ये नेशन इंटरेस्ट के पॉइंट से कई बार ऐसे पूछ देता है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट माइंड में एक बार ऐसे ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये आपका चैप्टर था, पूरा क्लियर हो गया। इसमें खाली वो लीडर्स वाला पोर्शन है जो मैंने आपको करवा देना है। अच्छा ठीक है, अब इसके क्वेश्चंस नोट करो, जो आपको क्वेश्चंस के आंसर आप उसमें लिखोगे, किसमें, कमेंट बॉक्स में आप लिखोगे। तो कमेंट बॉक्स में ट्राई करना, आप लिखना importance, importance of nationalintegration के पॉइंट्स, कोई भी पांच जो आपको याद हुए हैं, मतलब पीछे जाके आप <laughs> दोबारा चीटिंग कर सकते हो, पर ठीक है खुद से ट्राई करना कि नेशनल इंटीग्रेशन कितने पॉइंट्स आपको याद है, कि इंपॉर्टेंस ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन के इतने सारे पॉइंट्स थे, कोई पांच ध्यान हो पाए, कोई पांच ध्यान रख पाए आप याद, उनको आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। और बस ये एक क्वेश्चन करो आज के लिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। और रेसेस इन इंडिया, अगर आपके पास टाइम हुआ तो आप रेसेस इन इंडिया भी लिख के दे बताइएगा मुझे कि रेस इन इंडिया बताइए, रेस कौन कौन सी इंडिया में। सबसे पहला टॉपिक था रेस इन इंडिया, ये क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है।
ओके, ठीक है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइएगा। ये क्वेश्चन मैं खाली इसलिए दे रहा हूँ कि ताकि आपको अपनी नॉलेज चेक हो कि हमने इतना ध्यान से देखा वीडियो की नहीं देखा, कि हमें नेशनल इंटीग्रेशन के पॉइंट याद हुए कि नहीं हुए, रेसिस हमें कुछ याद हुई कि नहीं हुई, चार पाँच चार पाँच लिख दीजिएगा, ठीक है। अच्छा ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।